बहराइच के कोतवाली देहात क्षेत्र में आज उस वक्त हड़कंप मच गया जब एक प्रधान पद के प्रत्याशी का शव रुकनापुर इलाके में नहर के किनारे से बरामद हुआ। प्रत्याशी की पत्नी ने बताया है कि यह कल सुबह सात बजे घर से बताकर निकले थे, वही बहराइच जा रहे थे, तभी वह रास्ते में अचानक लापता हो गए। लगातार उनके द्वारा फोन भी किया गया, लेकिन फोन बंद जा रहा था। वह बहराइच जो है प्रमाण पत्र बनवाने के लिए पहुंचे थे। पति ने बताया कि लगातार गांव के कुछ ब्राह्मणों द्वारा उनको धमकी दी जा रही थी, क्योंकि प्रधान पद के लिए पिछड़ी सीट आरक्षित होने के बाद से ही कुछ तनातनी का माहौल बना हुआ था। लापता होने के बाद प्रयागपुर थाने में युवक की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई गई। प्रत्याशी प्रयागपुर के अकरौरा गांव का निवासी है। इसका नाम धर्मेंद्र चौधरी है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। गोरखपुर में मिशन शक्ति अभियान के तहत शुक्रवार को राजघाट थाना पर नवनिर्मित महिला हेल्प डेस्क का वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक दिनेश कुमार पी ने फीता काटकर लोकार्पण किया। पुलिस अधीक्षक नगर सोनम कुमार और क्षेत्राधिकारी कोतवाली बीपी सिंह भी उपस्थित रहे, जहां बताया गया कि महिलाओं की सुरक्षा, सम्मान और स्वावलंबन का पूरा ध्यान रखा जाएगा। महिला हेल्पलाइन डेस्क की शुरुआत प्रदेश सरकार की अच्छी पहल है। महिला हेल्प डेस्क पर आने वाली हर महिलाओं दिक्कतों का समाधान करने के लिए महिला कांस्टेबल को तैनात किया गया है। साथ ही थाने में स्थापित हेल्पलाइन डेस्क पर तैनात महिला पुलिसकर्मी महिलाओं को मिशन शक्ति के बारे में जानकारी देकर जागरूक करेंगी। बढ़ते अगली खबर की ओर। दिल्ली एनसीआर में दोपहर तक चिलचिलाती धूप के बाद शाम होते ही धूल भरी तेज हवाओं ने मौसम का मिजाज ही बदल दिया। जहां धूप की वजह से दिन में काफी गर्मी थी, वहीं अब दिल्ली एनसीआर का मौसम कुछ सुहाना जरूर हुआ। हालांकि धूल भरी हवाएं चलने से राहगीरों को परेशानी जरूर हो रही है। दिल्ली में लगातार बढ़ती गर्मी के बीच शुक्रवार से दो दिन के लिए दिल्ली वासियों को गर्मी से राहत मिलने का अनुमान मौसम विभाग ने पहले ही लगाया था। अगले 24 घंटे में दिल्ली में तेज हवा चलने के साथ शाम तक बारिश की भी संभावना बनी हुई है। इससे अधिकतम तापमान में 4 डिग्री सेल्सियस तक की कमी दर्ज की जा सकती है। वाराणसी में रोटी बैंक संचालक किशोरकांत तिवारी का कोरोना संक्रमण से निधन हो गया। रोटी बैंक के जरिए गरीबों तक भोजन पहुंचाने वाले युवा सामाजिक कार्यकर्ता के निधन से हर तबके में शोक की लहर है। परिजनों ने बताया है कि तेज बुखार के चलते हालत बिगड़ने पर उन्हें रविंद्रपुरी स्थित एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। इलाज के दौरान उन्होंने दम तोड़ दिया। बिहार के सासाराम निवासी किशोरकांत महेश नगर में रहते थे। गरीबों को भोजन पहुंचाने के लिए रोटी बैंक की शुरुआत उन्होंने 2017 में की थी।
अभी वह अपने रोटी बैंक के लिए रसोई घर का भी निर्माण करवा रहे थे। रोटी बैंक के जरिए वह शहर में होने वाले आयोजनों से बचे भोजन को जुटाने के बाद घूम घूम कर मरीजों में खाना बांटते थे। लॉकडाउन के दौरान उन्होंने हजारों लोगों को दो वक्त की रोटी मुहैया कराई थी। मेरठ में एक शिक्षिका के साथ छेड़छाड़ का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि सोसाइटी के गार्ड और दबंग युवकों ने युवती के साथ छेड़छाड़ की। वहीं शिक्षिका ने कॉलोनी का गेट बंद कर मारपीट और अभद्रता करने का आरोप लगाया है। साथ ही शिकायत करने पर पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की और दबंगों से पुलिस की मिलीभगत होने की भी बात सामने आ रही है। पीड़िता ने आरोप लगाया है। एसएसपी, डीएम और को शिकायत पत्र देकर शिक्षिका ने न्याय की गुहार लगाई है।